मालो तुम्हार पास आइफोन 11 है और तुम बापस के दो किया आइफोन 14 प्रो दिला दो पूचेंग क्या काम है तुमने का उसमें चेहरा देख बड़ा गोरा दिखाई पड़ता है तो कहें गए कि यार फाल तुम्हारा काम चल रहा है ना जब तुम्हारा किस चीजों से काम चले तुम किसी चीज को विलासिता के लिए मतलो एक बहुत बड़ी बात बताने जा रहा हो लिख लेना डाइरी में तुनिया को समझने के लिए दो भागों में बाटा गया है एक चैतन और एक जड़ कैतन ने मतलब कांशेस और दूसरा जड़ कैसे कुरसी है ना यह कि सुने ना बहुत बड़ी बात बताने आरो तुम पैसा जादा बेच करते हो अब इस चैतन को आनंद जब भी आएगा तो चैतन से ही आएगा जड़ से कभी नहीं आएगा तुम पचास लाग की घड़ी लगाकर कभी आनंदित नहीं रहोगे वो भ्रम है तुमारा कि मैं दो लाग का सूट पहनूंगी तो पूरी दुनिया मुझे देखेगी कोई नहीं देखेगा तुम जब भी तुम्हें दुनिया देखेगी तुमारे कर्मों से देखेगी तु इससे अगर देख रही है तो मजाक उड़ा रही है तुम्हारा कि इतने यूट्यूपर इंफ्लूएंशर है यूट्यूपर देखो रील बनाने वाले हो कुछ भी बना रहे है कुछ भी इसके चक्कर में तुम मत रहो इसलिए प्रोस्टिटूशन को पाप माना याता है वैश्या विरिति को तो कि तुम किसी की सिर्फ शरीर खरीदते हो उसकी चेतना नहीं खरीद पाते विवाह में चेतना भी साथ में आती है वो पत्नी इसलिए वैश्या विरिति को पाप माना याता है तो कि जल को तुम होगी नहीं सकते यह कुरसी 5000 की है पचाह 50 लाग की काम तो बैटने में ही आएगी न तो विद्यार्थी के रूप में प्रतिश्पर्धी के रूप में तुम जितनी चीज़ें की जरूरत हो बस उतना ही लो तुमारी कोचिंग 3 किलोमीटर के अंडर में है तो तुम साइकल से आएं चाहें तुम जिसके भी नगे हो तो दस किलोमीटर की टेली साइकलिंग हो जाएगी कि नहीं तुम अलक से एक्सिसाइज करने जाने की जरूरत ही पर जीवन में यह पता होना चाहिए किस से लड़ना है और किसलिये लड़ना है ये जिसको नहीं पता वो बहुत परिशन है तुझाओं में देखो एक एक विस्सा जमीन के लिए लोगों अपने आपको बरबाद कर डाला एक बिस्ता जमीन के लिए मुगतमा लड़े 15 भीखा फिक गिया देखो अपनी तरफ गाउं में क्या आल है लड़ना है लड़ाई ही तो चल लए तुम्हारी आईस की तैयारी लड़ाई है यह लड़ाई सही है अधिया लड़ रहा है घर में लड़ाई लगालो ग्रांधी की लगालो भगसिंग लगालो जब निराश हो तो एक बार इस इन लोगों को देख लिया करो जो उर्जा से भर जाओके एकितम से विवयकानंद की लगालो इसलिए तो हिंदू मूर्ती पूजा करते थे मूर्ती से कुछ मांगते नहीं थे उससे उर्जे मिलती थी जब मूर्ती की तरफ देखते थे तो राम के बारे में सोचते थे कि 14 साल जंगल में रहे तो जब दूसरे की बुराई तब दूसरे की संघर सुनते हो तो अपना छोटा लगने लगता है जैसे तुम्हें सब्जेक्ट में फेल हो गया तो तुम्हारा दूख कम हो गया तुम घर आके यह नहीं कहो कि मैं फेल हुआ तुम आओके पिंटू त का संघर से को तो तुमको अपना संघर स्वाथा बखने लगेगा और वहां से तुम्हें साहस मिलेगा उत्ते हिसनां मिलेगा इसने पार्लेमेंट से कहां पैसा ये ज को, किसी के सितारे खराब नहीं होते, हमाग क्षाना होता है। कर दो साल मेहनत करो चपकर बैटकर दुनिया से कटाफ हो जाओ मानाप को छोड़कर किसी से बात करो कोई ज्यादा टेंसेन करें भागा आदू किसी को पीछे मत भागो और किसी को फोन मत मिला करो जब तक वो तुमको न मिलाए लड़का हो चाहे लड़की पढ़ते वक्त फोन सुच आफ कर दो को पढ़ने में डिश्टर्ब करें सो घबर में बुला के खुब पीटो पहिले हाँ कोई विमार है तुम्हारे रिष्टजार तुम्हें उसकी जरुरत है चले आओ उसकी मदद कर दो यह सब माना होता है माना होता मत छोड़ो लेकिन ब्यकूफिया मत करो बड़े वाले अपना काम करो चुप चाहूं सब लोग अपने आपको क्रिशन से जोड़ते हैं कोई कंस अपने आपको जोड़ता है तुम ताकतवर हो जाओ तुम को भी लोग भगवान मान लेंगे कोई कहता है भाया हम सुदामा बनना चाहते हैं सब कहानिया इसलिए बनाई गए थी कि हैं तुमिन से सीख लो तुम गाना बना देते हो उस-पर अरे दौरफालो भाला आजीव राहता है यupl 새ृघ्ज है तुम सीखने के बज़ हैं तुम उसपे गाना बना देते हो emergence कि नयां अभर सुदामा गरीव गलाब आदनी ओ यार्ण तुम तो ऐसे हाथ रो जाईसे लग रहा है कि हम को यहीं चीज नहीं है तुम नहीं देखता हो इन चीज तो तुम हाशी से लिए रहे हो कि हम को यह चीज़ें क्यों नहीं दिखाई पड़ी भखती तो यह सब तुम्हारे सामने भी है ना पर तुमने गौर नहीं किया तुम गाना सुन रहा है तुम भी मगाना वाल जाल है हम गाली चलाते हैं तो मूलते सीधे गाने पर आते हैं उप अंदर राणा के गाने हम थाक और सूपर स्टार और उसे गाली चलती 500 की स्पीड कि गाने में तो कुछ होता नहीं लेकिन उसके रिद्म बड़ी प्यारी होती है जब भी आप गाली में चले हो ड्राइवर गाली चला रहा है तो भजन कभी मत सुनना ड्राइवर सो जाएगा गाली चलाते वक्त ऐसा रिद्म रखो कि ड्राइवर जक्टा रहे है वह विचा जाके गाली जब भी चले तो रिद्मिक गाने वजाओ मैं आई हूँ यूपी बिहार लूटने ड्राइवर चलाता रहेगा आईसे पढ़ा करो याद जीवन में आईसे काम करो हां ससके तुम अभी तक जीवन में रो रोखे काम किये हो अब बदल दोसको पढ़ाई करो मस्ती से हास कर खुशी होगर